नमस्कार, मैं Ritesh kumar. आज हम देखने के लिए Maruti suzuki baleno. आगे वीडियो में हम इसका exterior, interior, engine, power figure, इन सभी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। इसमें चार वेरिएंट देखने को मिल जाते हैं, sigma, delta, zeta, alpha. और इसके डेल्टा और zeta में आपको हाइब्रिड इंजन देखने को भी मिल जाता है। और इन सभी का प्राइस आपको स्क्रीन में दिखा रहा है, आप यहां से चेकआउट कर सकते हैं। यहां से आप Baleno के फ्रंट लुक को देख सकते हैं। इसमें L E D type projector headlamp दिए हुए हैं जो कि L E D D R L के साथ में आते हैं। और इसमें प्रोजेक्टर हेडलैम्प आपको डेल्टा मॉडल से ही मिल जाते हैं और टॉप मॉडल में आपको डी आर एल देखने को भी मिल जाएगा। और नीचे में आप फॉग लैम्प को देख सकते हैं, ये भी zeta मॉडल से ही मिल जाते हैं। और ये कुछ इस तरह से क्रोम का ट्रीटमेंट किया हुआ है और इसके ग्रिल को देख पा रहे होंगे, कुछ वेव शेप में इसे डिजाइन किया हुआ है जो कि देखने में बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। और नीचे के आप ये ग्रिल को भी देख सकते हैं जो कि काफ़ी खुला खुला डिजाइन किया हुआ है ताकि रेडिएटर तक अच्छे से हवा पहुंच सके और आपका इंजन बिना गर्म हुए लंबे समय तक चल सके। और लेफ्ट साइड के ये लाइट्स को देख सकते हैं, ऊपर में ये ब्लैक का फिनिशिंग दिया हुआ है जो कि देखने में बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम लगता है। और इस कार का रोड प्रेजेंस भी काफ़ी ज़बरदस्त है। अब फ्रंट के विंड ग्लास को देख सकते हैं, कुछ इस तरह से डिजाइन किया गया है और इसमें हमें कुछ इस प्रकार के वाइपर देखने को मिल जाता है। और यहाँ से आप इसके वॉशर को भी देख सकते हैं। और इसका जो बॉनेट है हल्का से यहाँ पे वैसे उठा के डिजाइन किया हुआ है, जिसे कुछ इस तरह से देखने से आपको ये समझ आएगा, बिल्कुल एज शेप में डिजाइन किया गया है। और ये फेंडर को देख सकते हैं, कुछ इस तरह से फ्लैट करके यहाँ से थोड़ा निकाल के डिजाइन किया गया है। और ये व्हील आर्ची को देख सकते हैं जो कि बॉडी कलर के साथ में ही है। और इसमें आपको सभी डोर में क्रोम हैंडल देखने को मिल जाता है। इसके अल्फा मॉडल में आपको फॉलो मी हेडलैम्प देखने को मिल जाता है। इसमें आपको अच्छा खासा लंबा बॉनेट देखने को मिल जाता है। इसमें आपको डेल्टा मॉडल से ही ऑटो फोल्ड मिरर्स देखने को मिल जाते हैं जो कि बॉडी कलर के साथ में आते हैं। और इसी में ही टर्न इंडिकेटर्स भी माउंट किए हुए हैं। आप ये ग्लासी एरिया को देख सकते हैं, काफ़ी बड़े साइज में दिया हुआ है। और इसका ए बी और वो पीछे का भी पिलर है, सभी पिलर इसमें ब्लैक आउट के साथ में आते हैं जो कि देखने में बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। और यहाँ पर भी ये क्रोम का ट्रीटमेंट किया हुआ है। और इसके क्वार्टर ग्लास को भी देख सकते हैं। और ये छोटे से ग्लास को जैसे ही आपको इसके पीछे बैठने में काफ़ी अच्छा लगता है। पीछे में आपको स्पॉइलर देखने को मिल जाएगा और इसी में स्टॉप लैंप माउंट किया गया है। और इसमें डेल्टा मॉडल से ही वाइपर के साथ में डिफॉगर देखने को मिल जाता है। और ये ग्लास को देख सकते हैं। और यहाँ पर भी क्रोम का सूरत ट्रीटमेंट किया गया है। और यहाँ पर Baleno का बैचिंग दिया गया है और ये क्रोम का ट्रीटमेंट यहाँ पे भी किया गया है। और ये लेदर फिनिशिंग के साथ में यहाँ पर प्लास्टिक का ये लगाया गया है। और इसमें रियर पार्किंग के लिए फोर सेंसर दिए हुए हैं, जैसे कि ये देख सकते हैं। और इसके टॉप मॉडल में आपको रियर पार्किंग कैमरा देखने को भी मिल जाता है। और आप इसके कोई भी मॉडल में शोरूम से ही रियर व्यू कैमरा भी लगवा सकते हैं। और ये रहा इसका रिफ्लेक्टर और पीछे में कुछ इस तरह से स्लाइडर दिया गया है और यहाँ पर टो पॉइंट देखने को मिल जाता है। इसके बॉनेट को आप यहाँ पर दिए हुए पुश बटन के माध्यम से बड़े आसानी से ओपन कर सकते हैं। और यहाँ कुछ इस तरह से ओपन होता है। इसके बूट के डोर को देख सकते हैं, कुछ इस तरह से इसमें फिनिशिंग किया गया है। इसमें बड़े साइज में आपको पार्सल ट्रे देखने को भी मिल जाता है, इसको आप आसानी से निकाल भी सकते हैं। इसका जो बूट स्पेस है ये काफ़ी अधिक दिया गया है और ये थोड़े से डीप साइज में है। ये एसेसरीज के रूप में ये मिल जाता है, इसे आप यहाँ पे लगवा सकते हैं। इसमें बूट लाइट भी मिल जाते हैं, कैरी बैग हैंडल भी दिया गया है। तो बूट स्पेस के मामले में भी यह कार आपको निराश नहीं करेगा।
Baleno का यह डिसेंट लुक हर किसी को पसंद आता है और यही कारण है कि Baleno मार्केट में आते ही ज़्यादा से ज़्यादा यूनिट बिकने लगा था। Baleno में हमें कुछ इस प्रकार से की देखने को मिल जाता है। इसको आप यहाँ से भी अनलॉक कर सकते हैं और ये रिक्वेस्ट सेंसर की मदद से भी इसे आप बड़े आसानी से अनलॉक कर सकते हैं। यहाँ से आप पूरे डोर को देख सकते हैं, कुछ इस तरह से डिज़ाइन किया हुआ है और ये डोर पैडिंग को भी देख पा रहे होंगे। यहाँ पर नेवी ब्लू का सॉफ्ट टच दिया गया है जो कि आपके आर्मरेस्ट के लिए है और इसमें सभी विंडो के लिए पावर कंट्रोल बटन देखने को मिल जाते हैं, मिरर्स को कंट्रोल करने के लिए बोतल होल्डर और मैगजीन होल्डर ये सभी चीज़ मिल जाएगा और ये डोर ओपन हैंडल भी क्रोम के साथ में दिया गया है। यहाँ से आप पूरे इसके डैशबोर्ड को देख सकते हैं, कुछ इस तरह से डिजाइन किया गया है सिंगल पीस के साथ में, कुछ इस प्रकार से एसी वेंट देखने को मिल जाता है। और इसके zeta मॉडल में आपको सेवन इंच का टच स्क्रीन देखने को मिल जाता है जो कि इसके अपर एंड में भी यही वाला डिस्प्ले मिलेगा। और यहाँ पर आपको पार्किंग का बटन दिया गया है और ये इंजन इमोबिलाइजर का लाइट यहाँ पर मिल जाता है और इसमें नेविगेशन, एप्पल कारप्ले और एंड्रॉइड ऑटो का फंक्शन भी मिल जाता है। फ्रंट डिफॉगर के लिए और रियर डिफॉगर के लिए और ये फैन के स्पीड को इससे आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, टेम्परेचर के लिए। और ये रहा एसी और ये एसी के मोड्स को और इसमें ऑटो एसी का भी ऑप्शन मिल जाता है। नीचे में चार्जिंग सॉकेट और यहाँ पर ऑक्स और यू एस बी दिया गया है। यहाँ पर मोबाइल होल्डर मिल जाता है। ये रहा छोटा सा cup holder, five speed manual transmission मिल जाएगा और इसमें
सी वी टी ट्रांसमिशन का भी ऑप्शन मिल जाता है।
और इसके गियर प्ले को आप देख सकते हैं जो कि बहुत ही कम है। इसी वजह से Suzuki के जो गियर बॉक्स होते हैं काफ़ी आरामदायक होते हैं। इसमें हमें कुछ इस प्रकार से पार्किंग ब्रेक देखने को मिल जाएगा और zeta मॉडल से ही आपको आर्मरेस्ट देखने को मिल जाता है और इसके अंदर स्टोरेज भी दिया गया है और यहाँ पर भी एक स्टोरेज दिया हुआ है, इसमें आप अपने की को बड़े आसानी से रख सकते हैं। ये रहा इसका ग्लव बॉक्स। को पैसेंजर के सीट को देख सकते हैं, इसमें कुछ इस तरह से आपको कवर भी मिल जाता है जिसे एसेसरीज के रूप में लेना पड़ेगा और इसमें काफ़ी कुशनी और कंफर्टेबल सीट दिया गया है। और इधर के ये डोर को देख सकते हैं, इसमें विंडो कंट्रोल और ये डोर ओपन हैंडल और यहाँ से डोर क्लोज करने के लिए और ये सॉफ्ट टच ये सभी चीज़ इसमें दिया गया है। इसके सभी मॉडल में आपको डोर पर चार स्पीकर देखने को मिल जाएंगे और इसके zeta मॉडल से आपको चार स्पीकर के साथ साथ दो ट्वीटर देखने को भी मिल जाते हैं। यहाँ से आप इसके पूरे रूफ को देख सकते हैं और इसमें ग्रैब हैंडल देखने को मिल जाएगा। को पैसेंजर साइड के सनवाइजर को देख सकते हैं, इसमें मिरर दिया गया है और यहाँ पर आपको रीडिंग लैम्प देखने को मिल जाता है और ये ड्राइवर साइड का सनवाइजर और इसमें ऑटो डे नाइट मिरर देखने को मिल जाता है जो कि ऑटोमेटिक एडजस्ट हो जाएंगे। और डेल्टा मॉडल से ही आपको ऑल विंडो पावर कंट्रोल देखने को मिलेगा। ये रहा इसका स्टीयरिंग व्हील, इसमें आपको स्टीयरिंग माउंट कंट्रोल देखने को मिल जाएगा। यहाँ से आप वॉइस कमांड कर सकते हैं और ये कॉल पिकअप वगैरह करने के लिए सब इसमें दिया गया है। और इसके सभी मॉडल में आपको टिल्ट एडजस्टेबल स्टीयरिंग व्हील देखने को मिल जाता है। और zeta मॉडल से आपको इसमें टेलीस्कोपिक टाइप स्टीयरिंग व्हील देखने को भी मिल जाएगा जो कि बहुत ही अच्छी बात है। इसका मतलब इसे आप अपने ज़रूरत के हिसाब से किसी भी तरह से एडजस्ट कर सकते हैं। यहाँ से आप इसके पूरे मीटर कंसोल को देख सकते हैं। इसमें एनालॉग प्रकार में आर पी एम मीटर, एनालॉग प्रकार में स्पीडोमीटर और बीच में ये कलर टी एफ टी के साथ में एम I D दिया गया है। इसमें आपको अनेकों प्रकार के फंक्शन देखने को मिल जाता है, जैसे कि यहाँ पे एवरेज फ्यूल इकोनॉमी, रेंज और ट्रिप मीटर, ओडोमीटर, और इससे आप ट्रिप वन ट्रिप टू भी सेट कर सकते हैं, और आउटसाइड टेम्परेचर और रियल टाइम माइलेज और ड्राइविंग टाइम भी यहाँ पे दिखाएगा। अभी इंजन कितना टॉर्क और कितना पावर प्रोड्यूस कर रहा है ये भी बताएगा, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। पार्किंग ब्रेक, हैंडी लॉक है उसका, और भी अनेकों प्रकार के सभी इंडिकेशन इसमें मिल जाते हैं। और इसके एम I D में कौन सा गेट ओपन होता है उसको एग्जैक्ट यहाँ पे बता देता है। ड्राइवर साइड का ए सी वेंट्स, इससे आप इसके हेडलाइट के फोकस को कम ज़्यादा कर सकते हैं। और zeta मॉडल से आपको पुश स्टार्ट स्टॉप बटन देखने को मिल जाता है। ये इसके बोनेट को ओपन करने के लिए नीचे से आप इसके पेडल्स को देख सकते हैं, कुछ इतने गैप में सभी पेडल्स को दिए हुए हैं और यहाँ पर आपको फुट रेस्ट देने को भी मिल जाता है। इसमें हाइट एडजस्टेबल सीट बेल्ट देखने को मिल जाता है। इसमें zeta मॉडल से हाइट एडजस्टेबल सीट देखने को मिल जाता है, इससे आपको मैनुअली ही एडजस्ट करना पड़ेगा। और इसमें हेड रेस्ट भी मिल जाएगा जो कि एडजस्टेबल टाइप का दिया गया है, इसको आप जरूरत के हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं और जरूरत पड़ने पर बड़े आसानी से इसे निकाल भी पाएंगे। चलिए रियर रो में चल के देखते हैं। इसमें क्रोम ट्रीटमेंट के साथ में डोर हैंडल देखने को मिल जाएगा और आप ये डोर पैडिंग को देख सकते हैं, नेवी ब्लू के साथ में इसमें दिया गया है। यहाँ पर बोतल होल्डर देखने को मिल जाएगा। इसमें आप वन से वन पॉइंट फाइव लीटर का बोतल बड़े आसानी से रख सकते हैं। यहाँ पर स्पीकर भी दिया गया है और ये विंडोज़ के कंट्रोल। और इसके सीट का जो कंफर्ट है डिसेंट दिया गया है। और ये देख सकते हैं इस सीट को हमने पूरा तरीके से पीछे किया हुआ है, उसके बाद भी इसमें अच्छा खासा लेग रूम और नी रूम देखने को मिल जाता है। यहाँ पर चार्जिंग सॉकेट भी मिल जाएगा, यहाँ पर मोबाइल होल्डर ये दिया गया है, पीछे में ये मैगजीन होल्डर भी मिल जाएगा। और यहाँ पर एक ग्रैब हैंडल और ये क्वार्टर ग्लास को देख सकते हैं जो कि अंदर से देखने में बहुत ही अच्छा लगता है। और इस साइड में भी ये ग्रैब हैंडल दिया गया है। पीछे साइड में हमें रीडिंग लैम्प देखने को मिल जाता है। और बैक साइड से देखने पर इसका जो फ्रंट इंटीरियर है कुछ इस तरह से दिखाई देता है। और डेल्टा मॉडल से ही इसमें एडजस्टेबल टाइप हेड रेस्ट देखने को मिल जाते हैं। और ड्राइविंग करते समय हमेशा हेड रेस्ट लगा के ही कार को चलाना चाहिए, या पीछे भी आप बैठे हैं तो भी हमेशा ये लगा हुआ होना चाहिए। और इसके सीट को फोल्ड करने के लिए यहाँ पर नॉब दिया हुआ है, इसको खींच के आप बड़े आसानी से इसे फोल्ड कर सकते हैं, जिससे आपका पीछे का जो स्पेस है वो और भी अधिक हो जाता है। अगर आपको कभी कुछ सामान वगैरह ले जाना है तो आप इस सीट को, दोनों सीट को मोड़ सकते हैं। पीछे से आप पूरा इसके व्यू को देख सकते हैं, कुछ इस तरह से आता है। और ये पार्सल ट्रे कुछ इस प्रकार से दिखाई देता है। बात करें इसके सेफ्टी फीचर्स का तो इसमें दो एयर बैग और आइसोफिक्स चाइल्ड सीट एंकर भी दिया गया है। उसके साथ ही फ्रंट में disc brake, A B S plus E B D और स्पीड वार्निंग, ये सब चीज़ इसमें मिल जाता है, जो कि बेस वेरिएंट से ही आपको मिल जाएगा। तो चलिए इसके बोनेट को ओपन करके देखते हैं। इसका बोनेट भी ठीक ठाक हैवी बनाया गया है और इसमें आपको इंसुलेशन देखने को मिल जाता है। यहाँ से आप इसके इंजन के सभी अरेंजमेंट को देख पा रहे होंगे। इसमें air filter, brake oil, wiper के लिए वाटर, रेडिएटर कैप और ये रेडिएटर का फैन और ये कूलेंट बॉक्स के लिए बैटरी बॉक्स, इसके सभी प्रकार के फ्यूज आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। और ये ए बी एस मोटर, ये exhaust manifold, catalytic converter, A C के कंप्रेसर, ये सभी चीजों को आप देख सकते हैं। और ये रहा इसका गियर बॉक्स। बात करें इसके इंजन का तो इसमें वन पॉइंट टू लीटर का फोर सिलेंडर पेट्रोल इंजन दिया हुआ है, जो कि इकसठ किलोवाट का पावर छह हज़ार आर पी एम पर और एक सौ तेरह न्यूटन मीटर का टॉर्क बयालीस सौ आर पी एम पर प्रोड्यूस करते हैं। और इसका जो Smart Hybrid Technology वाला इंजन है उसमें छियासठ किलोवाट का पावर छह हज़ार आर पी एम पर और एक सौ तेरह न्यूटन मीटर का टॉर्क चौवालीस सौ आर पी एम पर मिल जाता है। इसका मतलब इसके स्मार्ट हाइब्रिड वाले इंजन में आपको नॉर्मल इंजन से थोड़ा सा टॉप स्पीड अधिक देखने को मिल जाएगा। ये रहा इसका फ्यूल कैप, इसमें सैंतीस लीटर का फ्यूल टैंक दिया गया है। इसमें zeta मॉडल से ही आपको सोलह इंच के एलॉय व्हील मिल जाएंगे और सिग्मा में स्टील व्हील मिलते हैं जो कि पंद्रह इंच के साथ में आते हैं। और इसके टायर साइज को देखें तो इसमें एक सौ पचानवे बाई पचपन सेक्शन के टायर दिए हुए हैं। और इसमें मैकफर्सन स्ट्रट टाइप के फ्रंट सस्पेंशन यूज़ किया गया है और पीछे में आपको टॉर्शनल बीम टाइप के सस्पेंशन देखने को मिल जाएगा। और ये रियर व्हील को भी आप देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करके इसके केबिन के अंदर का नॉइस सुनते हैं कि इंजन का आवाज़ केबिन के अंदर कितना आता है। और ये रहा इसका स्टीयरिंग रिस्पॉन्स। तो कुछ इतना आवाज़ आता है इसके अंदर में जो कि ठीक ही है। तो इतना कुछ फीचर्स देखने को मिल जाता है आपको Maruti suzuki baleno में। अगर आप कोई ऐसा कार चाहते हैं जो कि लुक के मामले में भी और परफॉर्मेंस के मामले में भी आपको निराश ना करे और आपके बजट सेगमेंट में भी हो, तो आप इसे कंसीडर कर सकते हैं, क्योंकि जो Suzuki के कार होते हैं यह बिल्कुल ही मेंटेनेंस फ्री होते हैं। अगर आपके मन में इस कार से रिलेटेड कोई भी डाउट या कुछ क्वेश्चन हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, जवाब देने का पूरा कोशिश करेंगे। तो चलिए आते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।